Hello friends, welcome to Trade Secrets by Pratik. Intraday में हम nifty banknifty में कल कैसी trading की अपॉर्चुनिटी को स्पॉट कर सकते, उसी के साथ साथ पोजिशनल बेसिस पे हमें क्या व्यू बनाना चाहिए, आज के वीडियो में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। banknifty का ये डेली का चार्ट है। आज के सेशन में हमें एक बहुत अच्छा ट्रेंडिंग डे देखने मिला है, जहाँ पे हमें बाइंग का बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे आज के दिन थी। मार्केट पिछले कुछ दिनों से गैप अप गैप डाउन तो हो रहा था, बट intraday में अच्छा मूव नहीं दे पा रहा था। आज के सेशन में हमें बहुत अच्छा मूव intraday में देखने मिला था। अब अगर इसी चीज़ को हम वन आवर की चार्ट में समझने की कोशिश करें तो आपको यहाँ पे देखने मिलेगा कि यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन फॉर्म हो रहा है ऊपर के साइड से, यहाँ से ये जो ट्रेंड लाइन फॉर्म हो रहा है, मार्केट बिल्कुल अब इस ट्रेंड लाइन के पास है। प्लस यहाँ पे ये एक जोन यहाँ पे बन चुका है जहाँ पे मार्केट ने मल्टीपल टाइम इस जोन से रिजेक्शन फेस किया है। यहाँ पे डब्ल्यू का फॉर्मेशन हो रहा है। डब्ल्यू का फॉर्मेशन, डबल बॉटम का फॉर्मेशन, ये जो है आप लाइन चार्ट में आपको बहुत क्लियरली विजिबल दिखेगा, क्योंकि गैप अप गैप डाउन के केस में बहुत बार प्राइस एक्शन बहुत से ट्रेडर्स मिस कर जाते हैं, उनको सही से विजुलाइज नहीं हो पाता है। तो जब भी ऐसी सिचुएशन हो, आप चार्ट को लाइन चार्ट में शिफ्ट कर लो, आपको यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली विजिबल होगा कि इस टाइप का मार्केट में आप डबल बॉटम का फॉर्मेशन हो चुका। तो यहाँ पे मार्केट में सेंटिमेंट्स भी पॉजिटिव है। आज का जो डे था वो पूरा बाइंग का डे था, प्लस मार्केट में यहाँ पे एक प्राइस एक्शन का भी बिल्टअप हो रहा है। तो अगर कल मार्केट इस जोन में खुलने के बाद कुछ देर हॉल्ट करके अपसाइड का ब्रेकआउट देता है तो हमें यहाँ पे बहुत इजीली 45,000 तक के भी टारगेट आने वाले डेज में देखने मिल सकते हैं। intraday में हम सेम चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे 15 मिनट के चार्ट पे। तो मार्केट ने यहाँ पे आज ये जो एंडिंग में सेल ऑफ दिया है, ये सेल ऑफ हमारे लिए एक पॉजिटिव साइन है, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे एक स्विंग को क्रिएट कर दिया है। अगर मार्केट यहीं पे कहीं पे डे हाई के आसपास ही क्लोज हो जाता तो मार्केट में किसी स्विंग का क्रिएशन नहीं होता। तो यहाँ पे ये जो सेल ऑफ आया है ये हेल्दी सेल ऑफ है, क्योंकि ये जस्ट एक पुल बैक है, सेल ऑफ नहीं है। तो ये पुल बैक हमारे लिए हेल्दी है। मार्केट अगर इस रेंज में ही कहीं पे ओपन होता है तो यहाँ पे फिर से बायर्स एक्युमुलेट होंगे और जैसे ही इस लेवल का ब्रेकआउट मार्केट में देखने मिलेगा तो हो सकता है हमें बहुत ही स्मूथली यहाँ पे दोबारा एक फॉलो थ्रू डे देखने मिले, अपसाइड की रैली देखने मिले। यहाँ पे मार्केट में एक निगेटिव इम्पैक्ट आया था न्यूज़ की वजह से, बट मार्केट ने इस न्यूज़ को एक ही दिन में एब्जॉर्ब कर लिया और मार्केट आज गैप अप खुलने के बाद ये जो स्विंग मार्केट ने बनाया था, इस स्विंग के ऊपर मार्केट टिका रहा और सेकेंड हाफ में मार्केट में हमें यहाँ पे एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट देखने मिला था।
और इसी ब्रेकआउट के बाद मार्केट ने फॉलो थ्रू करके अपसाइड का जर्नी कंटिन्यू किया एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, और यहीं से मार्केट ने अब दोबारा पुल बैक लिया है। तो यहाँ पे बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है अब मार्केट यहाँ से अपसाइड में शिफ्ट हो जाए। तो अब तक हम जो सेल ऑन राइज का मार्केट सोच रहे थे, अब धीरे धीरे मार्केट बाय ऑन डिप पे शिफ्ट होने वाला है। अगर इन लेवल का ब्रेकआउट सही से होके डेली में इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग मिल जाती है तो बहुत इजीली 500 पॉइंट का हमें फर्दर टारगेट मार्केट में देखने मिल सकता है। तो यहाँ पे यूजुअल सिनेरियो में अगर गैप अप ओपन हो जाता है तो मार्केट थोड़ा सा वोलेटाइल हो सकता है। गैप डाउन की केस में यहाँ पे दोबारा मार्केट वोलेटाइल हो सकता है। तो सबसे आइडियल सिचुएशन है मार्केट इस जोन में ओपन हो जाए। अगर मार्केट इस जोन में ओपन होता है तो हमें एक intraday के प्रोस्पेक्टिव से बहुत इजीली ट्रेड को आइडेंटिफाई किया जा सकता है। बट अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो गैप डाउन अगर हल्का फुल्का गैप डाउन ओपन होता है तब तो कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर गैप डाउन ये जो रैली हुई है इस रैली के 50% के नीचे यहाँ पे कहीं पे 44,200 के नीचे गैप डाउन अगर ओपन होता है तो यहाँ पे ये जितने भी लोग अपनी पोजीशन को कैरी कर रहे हैं ओवरनाइट, इन सब के एसएल हिट हो गए, जिसकी प्रोबेबिलिटी अभी के लिए बहुत कम बनी हुई है। तो जब तक मार्केट 44,200 के नीचे नहीं आता है दोबारा, तब तक हमें अब एग्रेसिव सेलिंग के बारे में नहीं सोचना है। यहाँ पे हल्का फुल्का गैप डाउन या फ्लैट ओपनिंग के बाद यहाँ पे मार्केट में हम दोबारा बाइंग साइड के सेटअप को आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर सकते हैं। अगर nifty की बात करें तो compare to bank nifty, nifty तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, ये बात हम पिछले कई वीडियो से कर भी रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे banknifty ने जब पिछले वीक का लो टेस्ट किया था तो nifty उसके आसपास भी नहीं पहुंचा था मार्केट में निगेटिव न्यूज़ होने के बावजूद भी। तो ये एक क्लियर इंडिकेशन था कि मार्केट में न्यूज़ का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं आने वाला है। आज के दिन में गैप अप खुला मार्केट, गैप अप इस लेवल के ऊपर ही खुला, यहीं से एग्जैक्ट सपोर्ट स्पॉट करके पूरा दिन nifty ऊपर जाता रहा। और ये जो प्रीवियस स्विंग थे nifty में तो ये भी कट करके nifty ऊपर आ चुका है। तो nifty में कल के दिन यहाँ पे एक हॉल्ट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये वन वे मूव है। Compare to bank nifty, nifty में ये वन वे मूव आया हुआ है। तो अब हो सकता है कि nifty यहाँ पे थोड़ा सा हॉल्ट ले ले, nifty थोड़ा सा रुक जाए और banknifty लीड करे मार्केट को, क्योंकि nifty पिछले कई दिनों से अगर आप डेली चार्ट में भी देखोगे तो यहाँ पे देखिए nifty पिछले कई दिनों से यहाँ पे बहुत स्ट्रांगली होल्ड कर रहा है अपने आप, जबकि banknifty में हमें थोड़ा सा वीकनेस ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो अगर nifty banknifty को साथ में सिंक्रोनाइज होना है तो banknifty को अब nifty को कैच करना पड़ेगा। अगर हम ऑल टाइम यहाँ पे जो हाई लगा था यहाँ पे इस लेवल से अगर banknifty में देखें तो ये ऑलमोस्ट 5.4 का करेक्शन था। वही चीज़ अगर हम nifty में देखें तो ये जो यहाँ से करेक्शन आया है ये सिर्फ 4.4 का आया है। तो यहाँ पे nifty बहुत स्ट्रांगली होल्ड कर रहा है अपने आप।
तो banknifty को अब nifty से कैचअप करना पड़ेगा। तो nifty में अब हो सकता है थोड़ा सा nifty इस लेवल्स के आसपास यहाँ पे कहीं पे थोड़ा सा हॉल्ट ले ले 800 के आसपास, या फिर ये जो गैप है यहाँ पे 900 के आसपास यहाँ पे, ये दो हाईली पॉसिबल रेजिस्टेंस है जहाँ पे nifty थोड़ा सा अपने आप को होल्ड करेगा और मीनवाइल banknifty में हमें यहाँ पे बहुत अच्छी रिकवरी देखने मिल सकती है। अब मार्केट में आप डेली टाइम फ्रेम में 50 मूविंग एवरेज को अगर यूज़ करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि 50 मूविंग एवरेज के ऊपर nifty आ चुका है। nifty दो तीन दिन नीचे ट्रेड कर रहा था बट फाइनली ये ऊपर आ चुका है और कंपेयर टू प्रीवियस दो दिन के आज के वॉल्यूम भी nifty में काफ़ी अच्छे हैं। सेम चीज़ अगर हम banknifty में देखें तो banknifty में अभी भी यहाँ पे 50 डे मूविंग एवरेज के नीचे ही मार्केट ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे आज ये ब्लू लाइन जो है ये 10 मूविंग एवरेज है, इसके नीचे ही क्लोजिंग हुआ है, बट कल हाई चांसेस है बहुत कि ये थोड़ा सा गैप अप ओपन हो जाए या इसी जोन में ओपन हो जाए और एक फॉलो थ्रू मिले हमें। और कल अगर मार्केट banknifty में भी 50 डे मूविंग एवरेज को रिक्लेम कर लेता है तो ये एक मार्केट के लिए बहुत अच्छा पॉजिटिव सिनेरियो रहेगा।
I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। अगले वीडियो में मिलते हैं। Okay bye.